ये हमारी Caliper gauge. देखिए Caliper gauge कैसी होती है। देखिए मैंने Caliper gauge बनाई है, ये हिस्सा जो है ये ये आपका Caliper gauge का है। एक साइड इसका जो gauge होता है वो बंद रहता है इस तरह, स्क्वायर है, एक साइड से खुला रहेगा। अब देखिए जो खुला सिरा है वो क्या करता है, किसी बाहरी डाई को चेक करता है। देखिए ये एक मेरा वर्क पीस है, ये इस वर्क पीस के बाहरी साइज को चेक कर रहा है, यानी कि एक्सटर्नल साइज को चेक कर रहा है। कौन सा सिरा? ये सिरा। अब उसी तरह देखिए अंदर ये दूसरा सिरा देखिए, इसका काम क्या है, अंदर के डाई के लिए कोई अगर इंटरनल कोई होल है या कोई डाया है उसको चेक करने के लिए हम इस, इस फेस का इस्तेमाल करेंगे। इसमें देखो दो साइड है, वन और टू साइड। तो कहने का मतलब ये है कि Caliper gauge के द्वारा हम किसी जॉब का बाहरी डाया और इंटरनल, एक कोई अंदर का डाया, दोनों चेक कर सकते हैं। इसमें क्वेश्चन यही बनता है, वो आपसे पूछेगा कि उस gauge का नाम बताइए जिसके द्वारा हम एक्सटर्नल और इंटरनल दोनों डाई चेक कर सकते हैं, जिसके द्वारा हम एक्सटर्नल और इंटरनल दोनों माप ले सकते हैं। तो उस gauge का क्या नाम रहेगा आपका? Caliper gauge. इसमें बस यही है। चलिए चलते हैं, अब आगे चलते हैं। यह है हमारा drill gauge. देखिए drill gauge कैसा होता है, ये एक drill gauge बना हुआ है इस तरह। देखिए इसमें कुछ होल है, ये पहले बड़ा है, फिर बड़े धीरे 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 फिर छोटा होता जा रहा है। तो एक साइड छोटे होल रहते हैं, एक साइड सबसे बड़े साइड बड़े होल रहते हैं इसके। देखिए drill gauge का इस्तेमाल हम कहाँ करते हैं, वर्कशॉप में हम ड्रिल यूज़ करते हैं। देखिए मैंने एक ड्रिल बनाया है यहाँ पर, ड्रिल यूज़ करते हैं, उस पर एक इसका साइज लिखा है कि ये दस एम एम का ड्रिल है, स्टेट सैंक, स्टेट सैंक है और दस एम एम का ड्रिल है। तो वर्कशॉप में क्या करते हैं, जब हम ड्रिल को ऐसे चक में पकड़ते रहते हैं तो उसका जो है ये स्टेट सैंक है उस पर जो लिखा रहता है डाया वो साफ हो जाता है धीरे धीरे, यानी कि बिछन जाता है। तो उसके डाई को पहचानने के लिए कि ये किस, किस साइज का है, उसके लिए हम यूज़ करते हैं drill gauge का, कि हमें मालूम होना चाहिए कि ये drill gauge किस साइज का है। तो हम drill gauge पर जाएंगे और इस अपने स्टेट सैंक वाले ड्रिल को इस पर चेक करेंगे कि किस होल में ये आ रहा है। जिस होल में आ रहा है उसी साइज का हमारा ड्रिल रहेगा। कहने का मतलब ये है कि अगर किसी ड्रिल का हमें साइज मालूम करना है तो हम drill gauge का इस्तेमाल करते हैं। चलिए आप देखिए ये एक से अस्सी नंबर में मिलते हैं और ए से जेड के नंबर में मिलते हैं। इसकी दो अलग अलग प्लेटें होती हैं। अब देखिए जो एक नंबर का है उसका साइज क्या रहेगा, जीरो दशमलव दो दो आठ इंच, ये रहेगा आपका इंचों में। और एम एम में देख लीजिए five point seven nine one M M, ये रहेगा आपका एम एम में, किसका, एक नंबर वाले का। अब देखिए अस्सी नंबर वाले का देख लीजिए, अस्सी नंबर का, अस्सी नंबर पर रहेगा जीरो दशमलव zero one three five inch, ये रहेगा आपका इंचों में। और अगर एम एम में हो तो zero point three five M M, ये रहेगा आपका एम एम में।
अब देखिए ए से जेड वाले में देखिए, जो ए का साइज है वो रहेगा आपका जीरो दशमलव दो तीन चार, ये आसान है बिल्कुल, जीरो दशमलव दो तीन चार इंच, इंचों में। और एम एम में देखिए पाँच दशमलव नौ चार चार एम एम, ये रहेगा एम एम में। और जेड का देख लीजिए जीरो दशमलव चार एक तीन इंच और एम एम में दस दशमलव चार नौ जीरो एम एम, ये रहेंगे एम एम में। तो ये आपके साइज है। अब देखिए इसमें ध्यान रखने वाली क्या बात है, इसमें याद क्या रखना है, जो एक नंबर का साइज है वो बड़ा होगा, जो अस्सी नंबर का साइज है वो छोटा होगा। इसमें देख लीजिए जो ए साइज है वो छोटा होगा, यानी स्टार्टिंग इसकी छोटी होगी, और जो जेड है वो आपका बड़ा होगा। बस ये ध्यान रखना है कि इससे ये उल्टा होता है, इसमें एक नंबर बड़ा, अस्सी नंबर छोटा। इसमें पहले वाला जो ए है वो छोटा रहेगा और जेड बड़ा रहेगा। ये आपके ब्रिटिश और, और मीट्रिक दोनों मिलते हैं, यानी कि एम एम में भी मिलेंगे और आपके इंच में मिलेंगे, इंचों में भी मिलते हैं। ठीक है, यह हमारी drill gauge. आगे चलते हैं, इसमें इतना ही है बस। चलिए, ये हमारी Receiving gauge. देखिए Receiving gauge कैसे होती है, देखिए इस तरह है, ये भी ये गोल है बिल्कुल, इसके बीच में क्या होता है, इस तरह के कुछ पैर से बने होते हैं, देखिए इस तरह के, इस तरह। Receiving gauge, अगर सुनने में मिले कि रिसीविंग, रिसीविंग क्या मतलब होता है, तो आंसर हम नहीं, नहीं दे पाएंगे जब तक हम इसको पढ़ेंगे नहीं कि Receiving gauge होती क्या है। देखिए इस तरह ही है, राउंड में है। ये मैंने एक जॉब बनाया है, इस जॉब का जो डाया है वो 50 एम एम है। तो किसी जॉब के एक्सटर्नल डाया को चेक करने के लिए हम Receiving gauge का इस्तेमाल करते हैं। बस ये पूछेगा आपसे वो कि Receiving gauge का इस्तेमाल कहाँ होता है, इसका प्रयोग कहाँ किया जाता है, तो आंसर रहेगा एक्सटर्नल डाई, डाई को चेक करने के लिए हम Receiving gauge का इस्तेमाल करते हैं। बस इसमें इतना ही है Receiving gauge में। चलिए देखिए यह है Depth gauge. Depth gauge देखो इस तरह का होता है, इसके पार्ट देख लीजिए। ये हमारा रूल है, इस पर एम एम के और आधे एम एम के निशान बने होते हैं। ये देखिए ये, ये जो पार्ट है ये आपका हेड है, इसको हम हेड बोलते हैं। ये जो बीच में है ये आपका लॉक नट है। तो किसी होल की डायमेंशन लेने के लिए, किसी होल की गहराई की कोई भी डायमेंशन है उसको लेने के लिए हम Depth gauge का इस्तेमाल करते हैं। देखो किसी होल में इसको, इसके रूल, रूल को डालने के बाद हम क्या करते हैं, लॉक नट से अपने हेड को लॉक कर देते हैं, और जितना भी हमारा रूल इसके बेस से नीचे रहेगा वही हमारे होल की या, या स्लॉट की depth रहती है। तो किसी ब्लाइंड होल, स्टेप, कोई स्टेप हो, कोई स्लॉट हो या कोई रेसेस हो, उसको चेक करने के लिए हम Depth gauge का इस्तेमाल करते हैं। देखिए मैंने दिखाया आपको, ये मैंने बनाया है यहाँ पर, ये एक ब्लाइंड होल है, इसके ऊपर मैंने अपना depth gauge रखा है। ये हमारा स्टील, ये एक रूल है, ये वाला स्टील रूल की तरह होता है, एक रूल है, यहाँ पर मैंने लगाया है, ये चेक कर रहा है इस तरह। और जितनी भी यहाँ तक रीडिंग आएगी यहाँ तक, इसको हम फिर लॉक कर देंगे, यहाँ से हम चेक कर लेंगे हमारे जो ब्लाइंड होल है उसकी गहराई कितनी है। कोई स्टेप है, देखिए एक स्टेप दिखाया इस तरह, ये स्टेप है हमारा। स्टेप को चेक करने के लिए भी हम depth gauge का इस्तेमाल करते हैं। इस तरह देखिए कोई स्लॉट है, देखिए ये एक वर्क पीस है, ये इसमें एक स्लॉट दिया गया है, ये इस स्लॉट को देखो किस तरह चेक करते हैं, इस तरह ही बेस को ऊपर रखेंगे और जो हमारा रूल है रूल को उस स्लॉट में डालेंगे और जितना भी ये नीचे जाएगा वही हमारी depth होगी। तो स्लॉट को भी चेक करता है। तो depth gauge कहाँ का इस्तेमाल होता है? किसी ब्लाइंड होल की गहराई चेक करने के लिए, किसी स्टेप की गहराई चेक करने के लिए, किसी स्लॉट की गहराई चेक करने के लिए, या कोई रिसेस है। रिसेस का मतलब है कोई ऐसा स्लॉट जिस, जिसकी आकृति ऐसी है जिसको हम अपने depth gauge से चेक कर सकते हैं, तो उसे, उसे बोलते हैं रिसेस। तो ये सभी अगर आपसे पूछ ले कि depth gauge का उपयोग किया जाता है तो ब्लाइंड होल के लिए, किसी स्टेप के लिए, किसी स्लॉट के लिए, किसी रिसेस के लिए, तो आंसर रहेगा आपका ये सभी। इन सभी को हम चेक कर सकते हैं आपके depth gauge से, depth gauge के द्वारा। अब देखिए एक रूल है, स्टील रूल की तरह है, तो इसकी जो लिस्ट काउंट रहेगी जीरो दशमलव पाँच एम एम रहेगी। स्टील जो स्टील रूल की होती है वो इसकी है। अगर वो पूछ ले कि depth gauge की लिस्ट काउंट बताइए कि उससे हम कम से कम कितना माप सकते हैं या किसी होल का जो depth है चेक कर सकते हैं, तो वो क्या रहेगी आपकी जीरो दशमलव पाँच पाँच एम एम। ये आपका depth gauge. इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।